Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
और जिनकी आप नाराजगी की चर्चा करते हैं वो स्वयं कई बार अपनों से ही नाराज होते हैं, तो दूसरों की क्या बात की जाए। सांसद के साथ साथ bhartiya janta party की कार्यकर्ता हूं और कार्यकर्ता थी, इसीलिए परिवर्तन होने पर मैंने उसको तुरंत एक्सेप्ट किया। ना कोई नाराजगी, ना किसी से कोई मतभेद। देखिए, ये हमें लगता है देश में कोई पहला परिवार नहीं है जिसमें कई पार्टियों में लोग हैं। जहां भी जिस भी तरह से जरूरत होगी बेटी उनके साथ में है।
पांचवें चरण का चुनाव है, rajnath singh lucknow से उम्मीदवार हैं और उन्हें अभी आ, वहीं पर उसी इलाके से, उन्हीं के इलाके में वोट करती हैं संघमित्रा मौर्य, जो कि swami prasad maurya की बेटी भी हैं और उसी बूथ पर जहां पर rajnath singh का भी वोट है। मैडम, आपने वोट डाल दिया?
जी, मैंने वोट डाल दिया।
आप बीजेपी की नेता हैं, किस तरीके का चुनाव देख रही
मैं बीजेपी की नेता हूं इसलिए मैं नहीं कह रही हूं बीजेपी की लहर है, बल्कि मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि आम पब्लिक की आवाज है इस राष्ट्र को विकसित राष्ट्र बनाने का। और जो इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी ने पिछले 10 सालों में करके दिखाया है, उससे लोगों की उम्मीदें बढ़ी हैं और लोग चाहते हैं कि तीसरी बार इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी के ही हाथों में कमान जाए, इसलिए हर कोई bhartiya janta party को चुनना चाहता है।
हैं? लेकिन संघमित्रा जी, आपको दुख तो हुआ होगा क्योंकि जब तीसरी बार आप कह रही हैं प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं और आप चुनाव में नहीं हैं।
देखिए, जब व्यक्ति कार्यकर्ता के रूप में कार्य करता है तो उसे दुख नहीं होता है, क्योंकि उसे लगता है पार्टी ने जो उसे दिया बहुत दिया और पार्टी उसके कार्यों को देखते हुए आगे भी कहीं उसे जरूर एडजस्ट करती है। लेकिन जब व्यक्ति सिर्फ एक उद्देश्य के साथ कार्य करता है कि नहीं, हमें विधायक बनना है, हमें सांसद बनना है, इसके अलावा हमें पार्टी से कोई मतलब नहीं है, तो उसे कष्ट होता है टिकट कटने का। लेकिन जब कार्यकर्ता के रूप में कार्य करता है तो उसे किसी चीज की नहीं, बल्कि वो पार्टी के लिए कार्य कर रहा होता है, तो उसे इन सब चीजों का मतलब नहीं होता है। इसलिए निश्चित तौर पर मैं हमेशा कहती रही हूँ कि मैं सांसद के साथ साथ bhartiya janta party की कार्यकर्ता हूँ और कार्यकर्ता थी, इसीलिए परिवर्तन होने पर मैंने उसको तुरंत एक्सेप्ट किया। ना कोई नाराजगी, ना किसी से कोई मतभेद। अपने क्षेत्र में भी मैं अपने क्षेत्रीय अध्यक्ष जिन्हें बदायूं का प्रत्याशी बनाया गया, उनके साथ मैं पहले दिन, बल्कि उनके साथ नहीं, उनको मैं स्वयं बरेली से लेकर के बदायूं तक पहुंची हूं। और ये कर पाना किसी के लिए आसान नहीं होता है। अगर मेरे मन में कहीं पर भी कोई बात होती, ठेस होता, नाराजगी होती, तो इतना बड़ा कदम मैं नहीं उठाती।
आपको क्या लगता है, क्योंकि आपने कहा था कि आ, मैंने भतीजे को हराया, आप चाचा को हराऊंगी, हालांकि उनके बेटे आ, चुनाव में आए, खैर आप चुनाव नहीं लड़ पाए, लेकिन बदायूं में क्या होगा?
बदायूं में अगर हमने कहा था भतीजे को हराया, चाचा को हराएंगे, तो निश्चित तौर पर हमारा बदायूं परिवार चाचा के बेटे को हराएगा।
लेकिन संघमित्रा जी, आपके घर में तीन पार्टियां दिख रही हैं। आप बीजेपी में हैं, आपके भाई ने एक तरीके से कांग्रेस का दामन थाम लिया है, वो ऊंचा हार में कांग्रेस के साथ दिखाई दिए। पिताजी samajwadi party छोड़कर अलग उन्होंने राह पकड़ ली है। तो ये आपका परिवार इस वक्त कैसा है जो अलग अलग पार्टियों में अलग अलग विचारधारा के साथ चल रहा है?
देखिए, ये हमें लगता है देश में कोई पहला परिवार नहीं है जिसमें कई पार्टियों में लोग हों। बहुत से परिवार हैं जो अलग-अलग पार्टियों में हैं और पार्टियों में हैं ही नहीं, बल्कि कोई किसी पार्टी से विधायक है, कोई किसी पार्टी से सांसद है, कोई कुछ है। और मेरी जहां तक बात है, मैंने पहले भी कहा था मैं bhartiya janta party में हूं और लोग कयास लगा रहे थे कि शायद चुनाव के टाइम में परिवर्तन हो जाएगा, लेकिन जिनको ऐसा लग रहा था उनके मुंह पर उनका स्वयं का एक जोरदार थप्पड़ पड़ा है। हमारे परिवर्तन ना करने से उनके मनसा पे पानी भी फिरा है। जो लोग ये सोच कर बैठे थे कि ये परिवर्तन करेगी और इसके खिलाफ प्रोपोगंडा किया जाएगा, उनके मुंह पर एक जोरदार थप्पड़ पड़ा। और रही बात तो भाई की और पिताजी की, तो मुझे जहां तक जानकारी है भाई किसी अन्य पार्टी में नहीं है। वो जहां पिताजी होते हैं वो उनके साथ होता है, उसकी अपनी स्वयं की कोई पार्टी नहीं है। तो जो आपने अभी कांग्रेस की चर्चा की, वो हमने उसका पोस्ट देखा था, तो उसने पोस्ट पर लिखा था कि पिताजी के निर्देश पर वो समर्थन करने के लिए गया था। समर्थन मतलब पार्टी ज्वाइन करना नहीं होता है।
तो आप क्या पिताजी के चुनाव में जाएंगी? क्योंकि अब तो सपा में भी नहीं रहे, उनके उन्होंने अलग पार्टी बनाई है, चुनाव लड़ रहे हैं। बेटी के तौर पर आपको लगता है कि पिता का समर्थन करना चाहिए?
देखिए, मैं हमेशा ही परिवार और राजनीति को दोनों को अलग रखती हूँ। मैं bhartiya janta party की कार्यकर्ता हूँ और मैं श्री swami prasad maurya जी की बेटी भी हूँ और दोनों चीजों को लेकर के मैं बखूबी चल रही हूँ और आगे भी चलती रहूंगी। और एक बेटी के नाते पिता को जहां भी जिस भी तरह से जरूरत होगी, बेटी उनके साथ में है और पार्टी को जहां भी जिस तरह से कार्यकर्ता के रूप में जरूरत होगी, ये कार्यकर्ता पार्टी के साथ में है।
एक आखिरी सवाल, आपको लगता नहीं है कि आप बेशक बीजेपी में हो, लेकिन बीजेपी के भीतर जो एक कार्यकर्ता हैं वो आपके पिता से बहुत नाराज, बहुत खफा, क्योंकि उन्होंने बहुत सारी बातें कही, तो आपको लगता है कि आप इसमें एडजस्ट कर पाती हैं खुद को? क्योंकि बीजेपी के भीतर का जो एक सेंटीमेंट दिखता है वो उनके पार्टी बदलने से कहीं ज्यादा जिस तरीके से उनकी टिप्पणियां हुई, चाहे रामचरितमानस पर, चाहे राम, भगवान राम पर, इस तरीके से वो ज्यादा खफा है और इसका खामियाजा आपको भी भुगतना पड़ा, आपको ऐसा नहीं लगता?
आ, बिल्कुल नहीं, मुझे उन चीज़ों का खामियाजा बिल्कुल नहीं भुगतना पड़ा। और रही बात नाराजगी की, तो मुझे लगता है परिवार में भी चार लोग हों तो चारों परिवार के सदस्य हर बात से सहमत नहीं होते हैं। तो bhartiya janta party का परिवार बड़ा है और जिनके आप नाराजगी की चर्चा करते हैं वो स्वयं कई बार अपनों से ही नाराज होते हैं, तो दूसरों की क्या बात की जाए।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो हमारे साथ थी संघमित्रा मौर्य, खुलकर इन्होंने बात की, इन्होंने वोट डाला, lucknow में है, rajnath singh के, आ, के इलाके में, और उनके ही बूथ पर वोटर भी हैं। दावा है कि वो पूरी तरीके से बीजेपी में है और बाकी बातें कोरी बकवास। नीरज कुमार के साथ कुमार अभिषेक, UP Tak, lucknow.